हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चैनल कैसे आप लोग उमीद करते हूं बहुत अच्छे होंगी यह है दिन आठ तारीक का दिन है और सबसे पहले मैं प्रैस वगेरा कर रही है अपने सूट पे क्योंकि नौ तारीक की जो है मेरी बस है तो फटाफट फटाफट प्रैस करक ही है और थोड़ा थोड़ा बद जो रहेगा वो तो रात तक चलता ही रहता है तो यह काम बहुत जादा एकसा एकसाथ आया हुआ है और कुछ दो-तीन वीडियो बनाके जाने की सोच रही हूं कि बनाके जाओ और यहीं से डाल के जाओ न तो अनलिस्ट कर दो तो वहां पर आसानी रहेगी तो ऐसे करके सोच रही थी तो प्लानिंग काफी थी तो ऐसे करके बस यहां पर पैकिंग मैंने मेरी भी थोड़ी बहुत कर मझे गुश्यलिया करक दूर्णयमने करने रहे हैं सब्सकेज़त शंप करे की सबगों मझेने श enforcing आपड़ने रिकेशीफ है में और हमने मझे वेडियों कर दोमेशे रिकेशिए समये लक्तित राओं टेमा सेट कर दिया जिए एक दो व्लोग मैंने एडिट किये और बस अब यह सारा काम करती हूं और कुछ दिखता है बागी पहले मैं यह एरिंग्स और सब कुछ डालूंगी वो डालने के बाद और बस बागी करके और करूं के पोचा लगाना है थोड़े से एक दो बरतन है वो करने मेरा आज फास्ट लास्ट के दो करेंगे तौ आज मैंने कर लिया दो कर रही हूं और थोड़ा से बढ़ दर चाए मैंने भी ले लिए और आज व्लोग बनाने के वैसे बल्कुल मेरे पास टाइम नहीं है लेकिन फिर भी कर रहे हूं कोशिश कर रही हूं कि बन जाए कि कैसे कैसे चलो मैंड जो बाहर निकाल लिया है थोड़ा बहुत मैंने वह सब कुछ डाल लेती हूं तो जो भी थोड़ा बत मेकप का सामान था वह डाला मेकप का बस होई कि मैं ज्यादा तो कुछ लगाती नहीं हूं तो बस फेरे लवली तो ममी के घर पे ही होगी बाकी एरिंग्स हो गए लिप्स्टिक हो गई और जो की है क्लचर वगेरा हो गए रिस्ट वाच हो गई और जैसे डीयो हो गया यह सब तो फिर जाडू लगाई जाडू के बाद बस कपड़े जो है वह डाल रही हूं मशीन में आरी होते रहेंगे बाकी अपना काम होते रहेंगा फिर जो है मजे किचन के बरतन करने थे थोड़े बहुत ही थे एक सब्जी के कडाई थी और सुबै की चाय का एक पें था और एक अभी की चाय का पें तो एक-दो और कुछ होंगे तो वह बरतन करूँगी उसके बाद जाता है तो उस टाइम पे व्लॉग नहीं कर सकते ऐसे करके तो बस फिर यह काम किया तो फटा-फट यहां पे मैंने जो है पोचा लगा दिया पोचा लगान के बाद देखो पैकिंग राद तक चलती रही कुछ ना कुछ ना कुछ ऐसा लगता है फिर जब तक बस में ना ब चमकूह कोई ना कोई जाती है तो यह कोई मझे बनानी थी तो यह मैंने कि फिर मुझे एक रिक्वेस्ट आई वी थी तामिर जी कि वह मुझे कंप्लीट कनी थी तो मने कंप्लीट कि एक email करनी थी तो वो भी मैं सोच नहीं करके जाओंगी तो ऐसे करके बहुत सारी वीडियो आज मुझे निकालनी है एक लाख सतावन हजार सासो चौरासी के करीब आएगी पांच सो रुपे अगर आप मन्थली जमा करवाते हो तो पंदरा सालों बाद आपको एक लाख सतावन हजार सासो चौरासी के करीब पैसे मिलेंगे तो फ्रेंड्स मैंने कई वीडियो बनाई ये सब करम किया और बीच में कुछ थोड़ी सी टेंशन भी होगी थी क्योंकि इनों ने कुछ परफोर्मेंस फर्म नहीं बढ़ा था उसकी वज़े से सैलरी भी जो है वो कट गे थी और टिकेट का भी पिछले दिन कुछ घपला हो गया था कि टिकेट चार इनों ने गलती से बुक करवा दिये थे ऐसे करने थे थोड़ा सा लॉस हो गया था तँ मेरा माइंड ऐसे हो गया था फिर बना चिलों जाई ह्या है तहूद हो थारी है Hmm, तहोदा सा फेस को भी एपन कर लेते हैं तो छोश किया इसकृप प्रब किया फिर बेसन और दही का ना मैं पैक लगा लूँगी और फिर जब पैक लगा लूँगी न उसके बाद खाना बना लूँगी क्योंकि मेरा फास्ट हुई था तो खाने में बस सिंपल सा कर जो सबजी आए ना कि ताकि मैं आऊं तब तक में दो तीन दिन में खराब जाए तो एक गिया की बना लूँगी ताकि गिया न खराब हो जाए और एक मैं बना लूँगी करे लेगी तो बस यही करना था तो जाते जाते भी देखो इतना काम करना था और एक मैनेज भी खरना था कि अगर मेरी वहाँ पे वीडियो नहीं बनती है मैं बैठी रहते हू तो मैं कुछ वीडियोपे दो तीन ऐसी में बनाके और लडालके जा रहे हं कि नेट की भी प्रॉब्लम ला हो और वीडियो पहले से डली पी again होगी इन उन लिस्त होगी तो मैं उसको ज़ू करती रहुआंगी जाफोभ. पब्लिश करती रहोंगी तो मैंने दो 3-4 वीडियो ना आज मैंने निकाली थी तो बस यहां पर आटा च्छान के लगाऊंगी गिया की सबजी बनाऊंगी और करेले की छोंकूंगी ठीक है फिर उतने में इलू के लिए बुट्टा भी करना था फिर बुट्टे के बाल दिख नहीं करवा रहा है मेभी क्योंकि आज कल मेरे घर पर वो जीओ वाला है तो डेट जीबी करवा के रखा है शायद मैंने हां सिर्फ डेट जीबी करवा के रखा था अभी दो दिन ही है उसके बाद तो मैं तीन जीबी वाला करवा लूंगी लेकिन बारा तारिक तक मेरे में कि रहता है हमें ही 16 असमय बोलने में निकल जाता है तो इस वाज़ेसे, तो मैंने इसलिए तेन से 4 वीडियो मैं आज छी तो थही तो थी, तो मैंने तो 3 वीडियो से Chief प्रोस के बनानी थी वाकी में बीका नेर पहुँच चुकी हूँ, क्यूंकि मैं नो तारिक की बस थी, वारा-साड़े-बारा पहुच चुकी थी, मम्मी का उगजँ कर आएगा, तो आपको मैं उसमें दिखूंगी, वहाँ पे बीका नेर में, बरॉत रह रह ठीज से रहिए, क्योंकि कुछ दवाईयां भी देख रखनी पड़ती हैं, कुछ बच्चे के लिए जिप्स वगेरा भी लेके जाना पड़ता है, आज कल वॉल्वो में जा रही तो वॉल्वो में अच्छी बस मानी जाती है, लेकिन आज कल वॉल्वो भी कुछ ऐसी चलू सी ही हो गई है, दे तो बस यहां पर वापस से देखो खाना मना के आई हूं और तयार हो रही हूं, तयार होके मैं एक वीडियो निकालूंगी बच्चत वाली, कि कैसे छोटी-चोटी बच्चत की जा सकती है, घर की खर्चों में से, कैसे छोटा-छोटा बच्चत करके हम उस बच्चत को कैसे आगे बढ़ा सकते हैं, उस वैसे को कैसे बढ़ा सकते हैं, तो जो नहीं कर पाते हैं, वो किस तरीके से कर सकते हैं, तो बस यहां पर फिर वो वीडियो बनाई, वापस चेंज किया, और फिर रोटी बनाई, क्योंकि मेरा फास था, और यह आएंगे तब ही वो खाना था, त टिंगे बना के लेक जभते लोगोंगे तो ड़ाय वूंब और पेट दर्द के लिए जाती हूं सफर होता है बस में इसलिए और कुछ खटी गोली हो गई है ना कुछ टॉफी हो गई लिपस्टिक लगई टॉफी हो गई ऐसे कुछ यह चीज़े सफर के लिए बस हो लेने के लिए निकली थी बहुत ज्यादा अस्थकार ने मुझे चार-पास वीडियो बनाई है उनको एड थोड़ी बहुत चीजे और डालनी हुई तो वह डालूँगी मैं और उसके बाद बस सुबह से जाना है चार-बजे मज़े उठना है सुबह चार-बजे उठोंगी और उससे भी पहले उठोंगी हो सका तो पिर टिपिन इनका बनाना है एक-दो एक-दो पराठे इलू के ल देख लेती हूँ कि आप मुद रहा है पैकिंग में